Hey guys, तो आज मैं Avengers Endgame का review करने वाला हूँ प्लस मैं आपको ये भी बता दूँगा कि आपको ये movie इंग्लिश में देखनी चाहिए या हिंदी में असल में मैं ये वीडियो कल ही बना देता लेकिन कल में बहुत ज़्यादा थग गया था प्लस गले में दर्द भी हो गया था क्योंकि boss कल जो मैंने उस haul में देखा वो एक masterpiece था इतनी खुबसूरती से हर एक character को दिखाया गया कि मैं उसे शब्दों में बया नहीं कर सकता हूँ इस movie में इतने ज़्यादा fan moments हैं कि अगर आप बाकी सब movies को पूरी तर से जोड़ भी दे तो मुझे नहीं लगता कि वो इसकी बरावरी कर पाएगा As a Marvel fan आप अपने favorite character से जो भी expectation लेकर जाते हैं इस haul में आपको वो सब चीद fulfill होते वे वहाँ नजर आएगी मैं personally mentally prepared होकर गया था कि भाई इस movie में मुझे रोना नहीं है I know Marvel वाले इस movie में जी जान लगा देंगे ताकि हम रो दे ताकि रुमाल की सेल बढ़ सके बट जितनी भी तयारी आप करके जाओ वहाँ पर आशू तो आही जाएंगे मेरा जूनियर इतना जादा emotional हो गया था एक particular scene को लेकर कि वो movie हौल छोड़ते छोड़ते तक उसके आँखों में नमी थी और बहुत ही जादा अदास भी था जिसे देखकर मुझे अपने उस पल के यादा गई जो मेरा हाल हुआ था लोगन movie देखते वाग क्योंकि उस movie में भी जिस तरह की ending दी गए थी वो बरदाश करने लायक नहीं थी जितने भी लोग आपसे कह रहे हैं ना कि पानी कम पी कर जाना ताकि सुसू न लगे मैं कहता हूँ जितना पानी हो सके उतना पी कर जायेगा क्योंकि पहली बात तो गर्मी है दूसरी ये कि movies में इतने ज़ादा fan moments है कि आप चिलाते चिलाते आपका गला सुख जाएगा जै पूर्ट पूर्ट होकर हसेंगे एक घंटा आसुब आएंगे और एक घंटा आप एक्शन देखियेगा और इसी तरह आप पूरे तीन घंटे इतना ज्यादा एंजॉय कीजेगा कि आप किसी को बता भी नहीं सकते कि आपने कितना एंजॉय किया बहुत बहुत ही ज्यादा हो जाएगा कि आपने उस movie को कितना ज्यादा enjoy किया है जूट नहीं बोलूंगा मेरे हिसाब से ये movie Marvel Cinematic Universe की अब तक की best movie है Superheroes category में one of the best movie है और अगर हम इसे normal movies की तरह treat करें जैसे हर एक movies को treat करते हैं ना कि उनके genre wise में जाकर तो इस movie में plot drop है लेकिन वो plot drop consider नहीं कर सकते क्योंकि वहीं इन चीज को यानि कि इस movie को इतना खुबसूरत बनाती है कि ये एक master piece कहलाने लायक हो जाती है अब आता है इस बात बहुत कि आपको ये movie English में देखनी चाहिए या Hindi में तो आप इस movie को तुनों ही language में बहुत ही जादा enjoy कीजिएगा लेकिन मेरे accordingly आप English में जादा enjoy कीजिएगा क्योंकि English में जब वो बात्चित कर रहे होते हैं तो वो बहुत ही मजाकिया तरीका से बताया जाता है जो कि इस movie में हो रहे incidents से कोई लेना देना नहीं रखते हैं इसलिए आप जीस language के साथ comfortable feel करते हैं आप उसे उसी language में देखे हैं मेरे पिछले वीडियो जिसका title avoid spoilers marvel fans था उसमें बहुत से लोगों ने कहा था कि उन्होंने कुछ spoilers देख लिया है और उनने कुछ पता चलिया है जिनके वज़े से उनका मजा किरकिरा होगी है लेकिन यकी मानिये दोस्तों जब आप उस movie को हॉल में देखेंगे तो आपको एहसास होगा कि आपने कुछ देखा ही नहीं था और आपको कुछ मालूम ही नहीं पड़ा मेरे एक अचित के दौरान उसने एक spoilers सुन लिया था लेकिन फिर भी उस spoiler का उससे कोई असर नहीं पड़ा क्योंकि जब वो movie देख रहा था और वो scene आया उसके बात से लेके movie के end तक वो उसी हाल में रोता रहा था और अभी भी मेरे बहुत सारे वीडियो में लोग spoilers पे spoilers दिये जा रहे हैं तो इस वीडियो में मैं comment box disabled रखूंगा ताकि उन्हें वो मौका ना मिले चाहे वो अंजाने में ये जान मुझकर कोई भी spoilers आप लोगों के पास मेरे थुरू से ना पहुचे मैं जितना हो सके उतना रोक करा हूँ लेकिन फिर भी comment करने के तादात बहुत ही और उन लोगों के लिए जो वीडियो का notification पाते ही चट से first first करके लिखने लगते हैं मैं literally आप लोगों को इस वीडियो में miss करूंगा लेकिन अगले वीडियो से सब नॉर्मल हो जाएगा इना spoiler दिये मैंने सोचा नहीं था कि मैं इतना बड़ा वीडियो बना पाऊंगा जाते जाते मैं आपको एक fact बताना चाहूंगा कि अगर आपको Avengers 1, Avengers Age of Ultron और Avengers Infinity War से प्यार है तो आप Avengers Endgame को उससे 3000 गुना ज्यादा प्यार करोगे तो समझतारों लाइक और शेयर करना ना भूलें और कमेंट करने का मौका मैं आपको कुछ दिन बाद जरूर दूँगा Thank you for watching, stay tuned